गाइस आज वीडियो हम रिव्यू करने वाले हैं Himalaya baby extra soft and gentle cream का। इस वीडियो में आपको बताऊंगा इस क्रीम को यूज़ करने से क्या क्या बेनिफिट्स होते हैं और क्या ये क्रीम बच्चों की स्किन के लिए सेफ़ होती है और क्या इस क्रीम को रेगुलर यूज़ करने से इस क्रीम के कुछ साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं। आज इस हिमालय बेबी क्रीम के बारे में आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट की वीडियो स्टार्ट करते हैं। गाइज आप देख सकते हैं ये मेरे पास आज हिमालय बेबी क्रीम है। तो सबसे पहले हम इस क्रीम के प्राइस की बात कर लेते हैं। ये मेरे पास फिफ्टी एम एल का पैक है और उसका प्राइस है एट्टी फाइव रुपीज़ और इस क्रीम की सेल्फ लाइफ आपको थ्री इयर्स की मिल जाती है। और गाइज अब बात कर लेते हैं इस क्रीम के बेनिफिट्स की। इस क्रीम को यूज़ करने से क्या क्या फ़ायदे होते हैं। गाइज ये एक बेबी क्रीम है जो कि बच्चों के लिए आती है और इस क्रीम को यूज़ करने का बेनिफिट ये होता है, ये क्रीम बेबी की स्किन में नेचुरल ऑयल को बैलेंस करके रखती है और बेबी की स्किन को काफ़ी अच्छे से नरिश करती है और बच्चों की स्किन को सूखने से बचाती है। गाइज क्या होता है कि विंटर्स में बच्चों की स्किन काफ़ी ज़्यादा ड्राई हो जाती है और फटी फटी सी रहती है, लेकिन अगर आप बच्चों की स्किन पर इस हिमालय बेबी क्रीम को यूज़ करते हो तो ये क्रीम आपकी बेबी की स्किन से ड्राइनेस को बिल्कुल ख़त्म करेगी और स्किन में लॉन्ग लास्टिंग मॉइस्चर प्रोवाइड करेगी, जिससे आपकी बेबी की स्किन सॉफ्ट, स्मूथ और हेल्दी बनी रहेगी। और इस क्रीम की एक अच्छी बात ये भी है, ये क्रीम ऑल नेचुरल इंग्रेडिएंट से मिलकर बनी हुई होती है और इस क्रीम के बच्चों की स्किन पे कुछ भी साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलने वाले हैं। ये क्रीम बच्चों की स्किन के लिए बिल्कुल सेफ होती है। और आप देख सकते हैं इस पर उन्होंने मेंशन भी कर रखा है free paraben, mineral oil, synthetic colours. और ये क्रीम क्लिनिकली टेस्टेड क्रीम है। इस क्रीम को बच्चों के लिए डॉक्टर्स भी रिकमेंड करते हैं और आप इस क्रीम को बॉयज़ एंड गर्ल्स दोनों के लिए यूज़ कर सकते हो। तो चलिए जब मैं आपको इस क्रीम का टेक्सचर भी दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं इस क्रीम का टेक्सचर वाइट कलर का होता है और इस तरह से रब करने से ये क्रीम बच्चों की स्किन में क्विकली बहुत ही अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाती है और इस क्रीम की फ्रेगरेंस काफ़ी माइल्ड होती है। और अब बात कर लेते हैं कि इस क्रीम को कब और कैसे यूज़ करनी चाहिए। गाइस सबसे पहले आपने अपने बेबी को नहला लेना है और अच्छे से क्लीन कर लेना है और फिर आपने इस हिमालय बेबी क्रीम को अपने बेबी के फेस या बॉडी पे अप्लाई करनी है। आप इस क्रीम को अपने बेबी के फेस पे भी लगा सकते हो या आप चाहें तो इस क्रीम को बेबी की पूरी बॉडी पे भी लगा सकते हो। जहाँ पे भी आपको अपने बेबी की स्किन ड्राई नज़र आ रही हो वहीं पे आप इस हिमालय बेबी को अप्लाई कर सकते हो। ये नहीं है कि ये क्रीम केवल फेस के लिए होती है। सो गाइज़ यही था इस Himalaya baby extra soft and gentle cream का कंप्लीट रिव्यू। गाइज़ अगर आपके इस क्रीम के बारे में और कोई भी क्वेश्चन है तो आप comment करके मेरे से पूछ सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा। और वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए।